बस्ती के ग्रामीण क्षेत्र में दबंगों का तांडव, मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। दबंगों ने पीड़ित संतोष समेत लेबर मिस्त्री की कर दी पिटाई। संतोष मिश्र को आई सर में गंभीर चोटें। एसडीएम हरिया के आदेश के बाद पीड़ित करा रहा था निर्माण कार्य। कप्तानगंज थाना क्षेत्र के अमिलडीहा गांव का मामला। इटावा में भरे बाजार में भीड़ की गुंडई, कार सवार चालक और उसमें बैठे लोगों को बाजार में मौजूद लोगों ने पीटा। कार ने दो महिलाओं को मारी थी टक्कर, जिसके बाद वहां मौजूद लोगों ने कार सवार लोगों की जमकर की पिटाई। इटावा के सब्जी मंडी इलाके का मामला। अंबेडकर नगर में पटाखा दागने के विवाद में दो पक्षों में चले ईंट पत्थर। मारपीट के दौरान दोनों पक्षों के 3 लोग घायल। एक तरफ हुई थी मैयत तो दूसरी तरफ निकल रही थी बारात। बारातियों पर पटाखा फोड़ने का आरोप। पीड़ित पक्ष की तहरीर पर पुलिस ने 5 नामजद और 8 अज्ञात के खिलाफ केस दर्ज किया। इब्राहिमपुर थाना क्षेत्र के बेलासपुर गांव का मामला।
गाजियाबाद के राजनगर एक्सटेंशन इलाके का वीडियो वायरल। वीडियो में कुत्ते ने सोसाइटी में खड़े दो बच्चों पर अचानक किया हमला। कर्मचारी और गार्ड ने आकर डंडे से कुत्ते को भगाया।
Kanpur में BJP Neta की लड़की के साथ वायरल फोटो पर बवाल के बाद सफाई, कहा विरोधी लोग जानबूझकर एडिट की हुई आपत्तिजनक फोटो कर रहे वायरल। फोटो की फोरेंसिक जांच की Vikas Dubey ने की मांग, कहा बिना किसी जांच के किसी ने फोटो डाली तो करूंगा मानहानि का मुकदमा। 20 साल से भाजपा कार्यकर्ता हूं, डरने वाला नहीं।
ग्रेटर नोएडा के बिसरख गांव में दबंगों के हौसले बुलंद। आधा दर्जन से ज्यादा दबंगों ने घर में घुसकर बुजुर्गों को पीटा। जरा सी कहासुनी होने पर की मारपीट, कई लोग जख्मी। सीसीटीवी में कैद हुई मारपीट की पूरी वारदात। बाराबंकी के असंद्रा इलाके में महिला की मौत से आक्रोशित ग्रामीणों का हंगामा। आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर लगाया जाम। मौके पर पहुंची पुलिस की लोगों से हुई झड़प। गुस्साए लोगों ने पुलिस के साथ मारपीट और पथराव शुरू कर दिया। ग्रामीणों के हमले में चौकी प्रभारी समेत कई पुलिसकर्मी घायल। बाद में ग्रामीणों को भी पुलिसकर्मियों ने दौड़ा दौड़ा कर पीटा। लखनऊ के सादतगंज में पेट्रोल पंप पर युवकों ने किया हंगामा। गाली गलौज करने से मना करने पर पेट्रोल पंप कर्मचारियों पर किया हमला। हमले में कर्मचारियों को आई चोट। स्थानीय पुलिस मौके पर पहुंची।
अमेठी में साइकिल चोरी करने के आरोप में दबंगों ने दलितों को दी तालिबानी सजा, घर वालों को भी पीटा। पिटाई का वीडियो हुआ वायरल। पुलिस पर कार्रवाई नहीं करने का आरोप। बंदोइया गांव का मामला।
पौड़ी में कोरोना गाइडलाइंस चेकिंग के दौरान पुलिस का ड्रामा। मास्क न लगाने पर पुलिस ने महिला को रोका। पुलिस ने रोका तो महिला ने किया ड्रामा। गोंडा नगर पालिका में 27 वार्डों में वैक्सीनेशन का कैंप लगाया जाएगा, जिसके तहत लोगों को वैक्सीनेशन की सुविधा मिल सके। मौसम खराब होने के बाद भी लोग वैक्सीनेशन कराने पहुंचे।
इटावा में टीकाकरण को प्रभावशाली बनाने के लिए वैक्सीनेशन से एक दिन पहले ग्रामीण इलाकों में एसडीएम के साथ स्वास्थ्य विभाग की टीम ने गांव में ढोल पिटवा कर कार्रवाई मुनादी। ग्रामीणों के साथ पंचायत का टीकाकरण को लेकर फैली अफवाहों को दूर करने का किया प्रयास। गांव गांव में हो रही बैठक।
Kanpur में बच्चों पर कोवैक्सीन का क्लिनिकल ट्रायल शुरू। शहर के 12 से 18 साल के 12 वॉलंटियर बच्चों को वैक्सीन की लगाई गई पहली डोज। 28 दिन के बाद वैक्सीन की दूसरी डोज भी लगाई जाएगी।
संभावित तीसरी लहर को देखते हुए सरकार अलर्ट, कोरोना संक्रमित बच्चों के लिए नई गाइडलाइन की जारी। रेमडेसिविर का इस्तेमाल न करने के निर्देश, बेहद जरूरी होने पर सिटी स्कैन कराने के लिए कहा।
पिथौरागढ़ के थल कस्बे के पास अमलिया गांव में 12 बच्चों के कोरोना संक्रमित मिलने से मचा हड़कंप। प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। सीएमओ ने तहसील प्रशासन की टीम के साथ अमलिया गांव पहुंचकर व्यवस्थाओं का लिया जायजा। गांव में अभी तक 46 लोग मिल चुके कोरोना पॉजिटिव। तीसरी लहर बच्चों के लिए ज्यादा खतरनाक। जिला प्रशासन ने प्राइमरी स्कूल के शिक्षकों को काउंसलिंग में लगाने की तैयारी की। इसके तहत प्राइमरी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों से मोबाइल पर हर दिन उनके स्वास्थ्य के बारे में जानकारी ली जाएगी।
देश में अब तक कोरोना से मौत का सबसे बड़ा आंकड़ा आया। 24 घंटे में 6,148 लोगों की मौत। लगातार तीसरे दिन 1 लाख से कम 94,052 लोग संक्रमित, 1,51,367 लोग ठीक, 63,463 एक्टिव केस कम। 9 जून तक देश भर में 24,27,26,000 वैक्सीन डोज लगी। बीते दिन 33,79,000 खुराक दी गई। अब तक 37 करोड़ 21 लाख कोरोना टेस्ट, 24 घंटे में करीब 20 लाख कोरोना सैंपल जांचे गए। देश में 3,59,676 लोगों की कोरोना से हो चुकी मौत। कोरोना आंकड़ा पहुंचा 2,91,83,121। अब तक 2,76,55,493 लोग डिस्चार्ज, एक्टिव केस हुए 11,67,952।
देश में 24 घंटे में हुई अब तक की सबसे ज्यादा मौतें। एक दिन में 6,148 लोगों की हुई मौत। देश में अब तक 3,59,000 लोगों की कोरोना से हुई मौत। बीते 24 घंटे में 94,052 नए केस सामने आए।
बिहार में कोरोना से मौत का आंकड़ा अचानक एक दिन में 73% तक बढ़ा। अब तक 5,424 नहीं 9,375 लोगों की गई जान। दूसरी लहर में जान गंवाने वालों की संख्या 8,000 के करीब। अप्रैल से मरने वालों की संख्या में करीब 6 गुना इजाफा। यूपी में 24 घंटे में कोरोना के 642 नए मामले। एक दिन में 3,06,000 कोरोना टेस्ट। प्रदेश में कोरोना के एक्टिव केस हुए 12,243। रिकवरी रेट 98%, वहीं पॉजिटिविटी रेट 0.2%।
यूपी में लक्ष्य से ज्यादा हुई कोरोना टेस्टिंग, WHO के मानक से 10 गुना ज्यादा टेस्ट। प्रदेश में रोजाना 32,000 टेस्ट का लक्ष्य था, जबकि हर रोज 3 लाख से ज्यादा टेस्टिंग हुई।
यूपी में कोरोना वैक्सीन के लिए जारी ग्लोबल टेंडर किया गया रद्द। 4 करोड़ वैक्सीन के लिए जारी किया गया था टेंडर। केंद्र सरकार की नई वैक्सीन पॉलिसी आने के बाद रद्द किया गया टेंडर।
बरेली में कोरोना से हुई 7 और लोगों की मौत से स्वास्थ्य महकमे में मचा हड़कंप। 3 दिन में कुल 21 लोगों की हुई मौत। बरेली में नकली रेमडेसिविर इंजेक्शन का भंडाफोड़, इंजेक्शन लगने के कुछ देर बाद हुई मरीज की मौत। परिजनों ने अस्पताल संचालक के खिलाफ दर्ज कराया मुकदमा। 90,000 में मिला था रेमडेसिविर इंजेक्शन। राहुल गांधी ने वैक्सीन लगवाने के लिए पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराए जाने की अनिवार्यता के सिस्टम पर सवाल उठाया। राहुल ने कहा, सेंटर पर जाने वाले हर शख्स को टीका लगना चाहिए, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ही काफी नहीं है। योग गुरु बाबा रामदेव भी अब कोरोना वायरस की वैक्सीन लगवाएंगे। उन्होंने कहा, डॉक्टरों से नहीं ड्रग माफियाओं से लड़ाई, इमरजेंसी में एलोपैथी श्रेष्ठ, अच्छे डॉक्टर धरती पर देवदूत और वरदान।
गाजियाबाद में कर्फ्यू में छूट मिलने के बाद लापरवाही पर एक्शन में पुलिस। एक दिन के अंदर 2200 लोगों का किया चालान, 65 मुकदमे किए दर्ज। ये पूरी कार्रवाई देहात क्षेत्रों में हुई।
भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की मुलाकात। शुक्रवार को प्रधानमंत्री मोदी और भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा से मिलने पहुंचेंगे सीएम योगी। सीएम योगी की केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात खत्म। करीब 1.5 घंटे तक दोनों नेताओं के बीच हुई बैठक। कोरोना की रोकथाम को लेकर बैठक में हुई चर्चा। गृह मंत्री अमित शाह के साथ अनुप्रिया पटेल की बैठक भी हुई खत्म। गृह मंत्री आवास से निकली अनुप्रिया पटेल। सीएम योगी की मौजूदगी में अमित शाह से मिलने पहुंची थी अनुप्रिया पटेल। यूपी में 10 आईपीएस अधिकारियों के तबादले। 2010 बैच के आईपीएस वैभव कृष्ण को फिर मिली पोस्टिंग। वैभव कृष्ण को पुलिस अधीक्षक प्रशिक्षण एवं सुरक्षा लखनऊ बनाया गया। सीएम तीरथ सिंह रावत के चुनाव लड़ने की अटकलें तेज। गंगोत्री विधानसभा से चुनाव लड़ने की हो रही चर्चा, तो यमकेश्वर और चौबट्टा खाल से भी मैदान में उतर सकते हैं सीएम। पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों के विरोध में 11 जून को कांग्रेस पूरे देश में केंद्र सरकार के खिलाफ करेगी धरना प्रदर्शन। जिला मुख्यालय पर पेट्रोल पंपों के बाहर धरना प्रदर्शन।
दिल्ली में 9वीं और 11वीं की परीक्षाएं रद्द, डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने किया ऐलान। मनीष सिसोदिया ने कहा, इन परीक्षाओं को 12 अप्रैल 2021 को पोस्टपोन किया गया था, जिन्हें अब कैंसिल किया गया है।
मुंबई के मलाड वेस्ट में न्यू कलेक्टर कंपाउंड में भारी बारिश से बड़ा हादसा। इमारत के गिरने से 11 लोगों की मौत हो गई। रेस्क्यू ऑपरेशन में महिलाओं और बच्चों सहित 15 लोगों को बचा लिया गया। हादसे में 7 लोग घायल, अस्पताल में कराया गया भर्ती। भारी बारिश से मुंबई में कई जगह पानी भर गया। सामान्य जनजीवन प्रभावित। सड़क यातायात के साथ लोकल ट्रेन सेवाएं भी बाधित। पुलिस ने की घरों से अनावश्यक बाहर नहीं निकलने की अपील। राजधानी लखनऊ में मौसम हुआ खुशनुमा। सुबह 8 बजे से ही छाया अंधेरा। आसमान में काले बादल छाने के साथ होने लगी बारिश। बारिश का मजा ले रहे लोग। लखनऊ में हुई बारिश ने खोली नगर पालिका की पोल। शहर के कई इलाकों में सड़कों पर जलभराव से लोग परेशान।
श्रावस्ती में सुबह से हो रही रिमझिम बारिश, उमस भरी गर्मी से लोगों को मिली निजात। किसानों को खेतों में धान बुआई का मिला मौका। रायबरेली में प्री मानसून की पहली बारिश ने खोली नालों की साफ सफाई की पोल। सड़कों पर बह रहा नालों और सीवर लाइन का गंदा पानी। मलिक मऊ, इंदिरानगर, खिन्नी तल्ला, गुलाब रोड में सड़कों पर जल भराव की समस्या। हल्द्वानी और आसपास के इलाकों में रुक रुक कर हो रही बारिश से तापमान में आई गिरावट। उमस भरी गर्मी से मिली राहत। पिछले दिनों हल्द्वानी का तापमान 32 से 35 डिग्री के आसपास दर्ज किया गया था। अगले 3 दिन के लिए मौसम विभाग ने नैनीताल और कुमाऊं के अन्य इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी की जारी। गाजियाबाद के थाना लिंक रोड क्षेत्र के इंडस्ट्रियल एरिया की केमिकल फैक्ट्री में लगी भीषण आग। फायर ब्रिगेड की 6 गाड़ियों ने घंटों मशक्कत के बाद पाया आग पर काबू। आग लगने के कारणों की हो रही जांच। आग की घटना से कोई जनहानि नहीं। नोएडा के सेक्टर 83 में सड़क पर चलती कार में लगी आग। देखते ही देखते आग का गोला बनी कार हुई राख। कार में सवार 4 लोगों ने समय पर कार से निकलकर बचाई जान। मौके पर दमकल की गाड़ियों ने बुझाई आग। थाना फेज 2 क्षेत्र का मामला। मिर्जापुर के थाना विंध्याचल गोपालपुर मरगुड़ा घाट पर 5 महिलाओं सहित एक बालिका गंगा स्नान के दौरान अचानक डूबने लगे। 3 महिलाओं को सकुशल बचाया गया। 13 साल की लड़की समेत एक महिला डूबी। मौके पर प्रभारी निरीक्षक के साथ पहुंचे गोताखोर और नाविकों की मदद से डूबने के बाद लापता लोगों की तलाश जारी। बलरामपुर में तेज रफ्तार ट्रक का बेजुबानों पर बरपा कहर। एक ट्रक ने गोवंशों को कुचला, जिसमें 5 गोवंशों की मौके पर हुई मौत। हादसे के बाद ट्रक चालक मौके से हुआ फरार।
फिरोजाबाद में प्रेम प्रसंग के चलते पत्नी ने प्रेमी संग मिलकर की पति की हत्या। पति के भाई पर लगाया हत्या का आरोप। तकिए से मुंह दबाकर पत्नी और प्रेमी ने मिलकर वारदात को दिया था अंजाम। पुलिस ने आरोपी पत्नी और उसके प्रेमी को किया गिरफ्तार। जालौन के डाकघर एजेंट ने खाता धारकों को लगाई 5 करोड़ की चपत। खाता धारकों ने डीएम को शिकायती पत्र सौंपकर लगाई न्याय की गुहार। पुलिस ने एजेंट के खिलाफ धोखाधड़ी एक्ट के तहत दर्ज किया मुकदमा। हमीरपुर में चोरों ने एक पूर्व प्रधान के घर को निशाना बनाते हुए लाखों की चोरी को दिया अंजाम। चोरी की घटना सीसीटीवी में कैद। पुलिस ने मामले की जांच शुरू की।
संभल के चंदौसी में लकड़ी कारोबारी से बदमाशों ने मांगी रंगदारी। चिट्ठी भेजकर 1 करोड़ रुपए की मांगी रंगदारी। रंगदारी न देने पर अंजाम भुगतने की धमकी। दहशत में कारोबारी। पुलिस ने कारोबारी के पड़ोसी को हिरासत में लिया।
ललितपुर के इकौना गांव में गायब महिला और 2 बच्चों के शव मिलने से इलाके में सनसनी। दोनों बच्चों के शव बांध में मिले और महिला का शव थोड़ी दूरी पर पेड़ से लटकता हुआ मिला। पुलिस कर रही मामले की जांच।
हरिद्वार में रोडवेज कर्मचारियों का धरना प्रदर्शन, पिछले 5 महीने से नहीं मिली सैलरी, 2 दिनों तक बंद रखेंगे कामकाज, मांग न मानने पर बड़े आंदोलन की चेतावनी।
संतों की साफ चेतावनी है कि अगर देवस्थानम बोर्ड का फैसला रद्द नहीं हुआ तो सरकार को इसका खामियाजा 2022 के चुनाव में भुगतना पड़ सकता है।
गाजीपुर में पंचायत चुनाव को लेकर बड़ी गड़बड़ी का खुलासा। सरेला गांव में महिला आरक्षित सीट पर पुरुष प्रत्याशी बना जिला पंचायत सदस्य। अब घर की महिला को सदस्य बनाने का दबाव बना रहे आरओ और सेक्रेटरी।
कोरोना काल में महंगाई पर प्रियंका गांधी वाड्रा का हमला, सोशल मीडिया पर कहा भाजपा सरकार ने टैक्स बढ़ाकर करोड़ों कमाए, आपदा काल में आर्थिक संकट के बीच टैक्स बढ़ाया।
उन्नाव के गेहूं क्रय केंद्र प्रभारी को डीएम ने जारी किया चेतावनी पत्र। लिखा, केंद्र पर गेहूं भीगने या खराब होने की जिम्मेदारी किसान की नहीं बल्कि केंद्र प्रभारी की होगी। केंद्र प्रभारी और संबंधित एजेंसी के अधिकारी से की जाएगी नुकसान की भरपाई। बांगर मऊ के गेहूं क्रय केंद्र पर गेहूं भीगने के मामले में एसडीएम से मांगी रिपोर्ट। शामली के कैराना कोतवाली क्षेत्र के गांव एरटी में सरकारी हैंडपंप पड़े खराब। चिलचिलाती गर्मी में गांव में पीने के पानी की गहराई समस्या। एरटी गांव में करीब 44 सरकारी हैंडपंप हैं, जिनमें से 35 हैंडपंप खराब हैं। सरकारी अधिकारी ने सर्वे कराकर खराब हैंडपंप ठीक कराने की कही बात।
फिरोजाबाद में 14 साल की बच्ची पर आफत का पहाड़ टूट पड़ा। फतेहपुर सिकेरिया गांव में बच्ची की मां की बीमारी से मौत हो गई। कुछ दिन में सदमे से पिता भी चल बसे। भाई न होने की वजह से बच्ची को ही माता पिता को मुखाग्नि देनी पड़ी। अमरोहा में अमावस्या पर श्रद्धालुओं ने लगाई आस्था की डुबकी। हजारों श्रद्धालुओं ने स्नान कर की पूजा अर्चना। गंगा घाट पर नहीं दिखा पुलिस प्रशासन का पहरा। गंगा धाम तिगरी का मामला।
अयोध्या में 6 अक्टूबर से 15 अक्टूबर तक सबसे बड़ी रामलीला का होगा आयोजन। शाम 7 से 10 बजे तक होगा प्रसारण। इस बार रामलीला में सीता की भूमिका में नजर आएंगे अभिनेत्री भाग्यश्री, अहिरावण बनेंगे शक्ति कपूर, रावण की भूमिका में नजर आएंगे शाहबाज खान, रजा मुराद कुंभकर्ण तो बिंदु दारा सिंह बनेंगे हनुमान। हास्य कलाकार असरानी नारद की भूमिका में आएंगे नजर। गुरुवार को शेयर बाजार दिन के ऊपरी स्तर पर कारोबार करते हुए बंद हुआ। 358 अंकों की बढ़त के साथ 52,300 के स्तर पर बंद हुआ सेंसेक्स। वहीं 99 पॉइंट्स के उछाल के साथ 15,734 के लेवल पर हुई निफ्टी की क्लोजिंग। बजाज फाइनेंस का शेयर 7.69% तक उछला। गुरुवार को सोने की कीमतों में दर्ज की गई गिरावट, चांदी के भाव में आई तेजी। सोने की कीमत 138 रुपए टूटकर 48,843 रुपए प्रति 10 ग्राम पर पहुंची। वहीं 354 रुपए की तेजी के साथ 71,173 रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंचे चांदी के भाव। प्रोड्यूसर मधु मंटेना की रामायण को लेकर काफी बज़ है। फिल्म में ऋतिक रोशन के रावण का रोल निभाने की खबरें हैं। वहीं दीपिका पादुकोण के फीमेल लीड निभाने की चर्चा है। इस सब के बीच खबरें हैं कि रामायण को और खास बनाने के लिए मेकर्स हॉलीवुड फिल्म अवतार की कॉस्ट्यूम टीम के साथ बातचीत कर रही है। श्वेता तिवारी ने फ्लॉन्ट किए एप्स तो बेटी पलक ने शेयर की ग्लैमरस तस्वीरें। एक्ट्रेस श्वेता तिवारी बीते काफी समय से अपनी वेट लॉस जर्नी को लेकर चर्चा में रही हैं। फिलहाल वो साउथ अफ्रीका के केप टाउन में है, जहां वो शो खतरों का खिलाड़ी शूट कर रही हैं। केप टाउन से श्वेता तिवारी की कई फोटो वायरल हुई, कुछ में तो वो एप्स फ्लॉन्ट करती नजर आई। बॉलीवुड एक्ट्रेस जैकलीन फर्नांडिस और रैपर बादशाह का नया गाना पानी पानी रिलीज कर दिया गया है। पानी पानी गाने को सारे गामा म्यूजिक यूट्यूब चैनल पर रिलीज किया गया है। वहीं इस गाने के लिरिक्स बादशाह और आस्था ने लिखे हैं। रकुल प्रीत सिंह ने अपनी इंस्टा स्टोरी पर पैनकेक बनाते वीडियो शेयर किया। हालांकि उनकी बनाई डिश जल गई, जिस पर रकुल के भाई अमन रकुल से पूछते हैं, दीदी ये क्या बनाया आपने?
सोनम कपूर ने बुधवार को अपना जन्मदिन लंदन में पति आनंद आहूजा के साथ सेलिब्रेट किया। इंस्टा पर सोनम को बर्थडे विश करते हुए उनके हबी आनंद आहूजा ने सोनम की जमकर तारीफ की और उन्हें बेहतरीन इंसान बता डाला, जिसके जवाब में सोनम ने लिखा, love you my baby.
Bollywood actress Kiara Advani का नया लुक सोशल मीडिया पर छाया है, जिसमें वो पैंट सूट पहनकर बॉस लेडी का जलवा दिखाती नजर आ रही हैं। रेड कलर के पैंट सूट्स वाले लुक में कियारा को फैंस काफी पसंद कर रहे हैं।